हलो एप्रिवन कैसे हैं आप लोग तो आज मैं शेयर कर रहे हैं आप सभी के साथ में एक गोल कबाब बनाने की बहुत ही इजी सिंपल नई सी रेसपी इसे आप भी एक बर जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत जादा जूसी और बहुत सॉफ बनती है यह चले कैसे बनाना है सी ब्हुना कुटावा जीरा पाउडर एक टी स्पून चिली फ्लेक्स वन टी स्पून थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालूंगी इसमें काली मिर्चो का पाउडर मैं इसमें डाल रही हूं आधे चोटे चममच नमक डाला है मैंने इसमें एक बड़े चममच आप हस्बेस मिला देना है इसमें मैंने आधे चममच गरम मसाला भी डाला है वह मैंने मिस्ट कर दिया बताया नहीं और बस यहां पे इसको अच्छे से मिला दीजिएगा अब यह जो है जो मतन है यह जो है अभी मसालों के साथ में मैरिनेट होगा तो इसको 15-20 मिट के लिए पहला मसाला लगा कर साइथ पर रख दीजिए देखें पहला मसाला जो हमने लगा दिया था तो बहुत अच्छा मारिनेट होकर टेंडर हो जाता है यह नेक्स्ट में हमें जो मसाले लगाने है उसमें तली हुई प्यास जालनी है तो एक प्यास को मैंने बारिक काटकर स्लाइस में फ्रा जो कि मैंने तीन टेबल स्पून डाली है और डालकर मैं इसको अच्छे से मिला दे रही हूँ बस बहुत ही जादा इंस्टेंट एजी से कबाब की रेसपी है तो आने वाली एद पे जो बख्रे दा रही है इस पे आप यह वाले कबाब जरूर ट्राइ कीजेगा एजी है ब तो बस यहां पे थोड़ा थोड़ा पोशन लीजिए और इसको गोल गुमाते वे राउंड कर लीजिए और यह आपका गोल शेप आ जाता है बहुत ही एजी है बहुत ही सिंपल है और फटा फट से यह रेडी हो जाते है तो सारे मैं इसी तरह से बना कर तयार कर ले रही हू डाला इसे भटाए हो इसे बहुत ही नहीं पुरा एक बार में है हमें आद आधे कर दो कर दो कर दो कर रही हूं अर ऑभी तरी तरीकर भी आपको बता रही हूं तो अब जब तोट जाएंगे तो अभी जब थोड़ा सेटल हो जाए यह तेल में अच्छा सा कलर आने लगे तो आप हलका हलका स्पैचुला या किसी स्पून से इसको चला दीजेगा और बस इसके कलर आने दीजेगा हलका हलका जब यह stiff होने लगेगा तो इसको आप easily चला सकते हैं और बहुत ही अच्छे यह रहेंगे तूटेंगे भी नहीं क्यूंकि हमने इसमें साबुत कुछ-कुछ मसाले डाले हैं तो वो तेल में निकलते हैं ओव्यस सी बात है वो तेल में निकलेंगे तो इसलिए आपक कच्छी प्यास के बना रहें तो आप इसको एक हफते तक बना कर फ्रिज में रख सकते हैं और शेप देकर रखिएगा और जब भी आपके महमान आए आपको इसको खाना हो तो बस निकाले और फ्राइ कर लीजिए तो इस तरह से यह बहुत जादा अच्छे हैं रग भी सकत तो आप निकाल लीजिए उसको स्ट्रेणर से चान लीजिए और सेकेंड बैच डालिए और इसी तरह से सारे फ्राइ कर लीजिए तो आप इनको प्यास के लच्छों के साथ में सर्फ कर सकते हैं साथ में नीबू जरूर रख लीजिएगा और यह बहुत जादा चटपटे ह जब बनाते जाएंगे और यह कि अटने मज़ेके लगता है कि अबना कर बदोगे और और यह बना पर जाएंगे तो बहुत ही जबरदस से बनते हैं देखें अंदर से कुछ जूसी है और मैंने जैसे आपको बताया है नीमू डाल कर खाएंगे तो और भी चटटपटा तो जबरदस्ट से गोल कबाब के रेसपी आप भी आने वाली एद पर जरूर ट्राइब कीजेगा कुछ अलग सा है कुछ नया सा है और बहुत ही असान है बहुत ही कम मसाले जाते हैं लेकिन जो जाते हैं वह बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं इसको तो आप भी एक कबाब जरूर ट्राइक करें कैसे लगी आपको मेरेस्पी मुझे जरूर बताइएगा अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज एक बड़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा चैनल पे नहीं तो सबस्ट्राइब जरू कर लीजेगा फिर मिलूगी मैं एक नई जब अड्रस रसेपी लेकर तब तक अपनो और अपने फैमिली का ख्याल रखेगा दौाओं में आद रखेगा बाद हैंक्स पर वाचिंग